पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट में आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया। हाईकोर्ट के एडवोकेट हिमांशु अरोड़ा ने अपनी कविता अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर महिलाओं को समर्पित की और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के अभियान को आगे बढ़ाने की अपील भी की। हाईकोर्ट के एडवोकेट अपनी कविता से क्या संदेश देना चाहते हैं, इस बारे में खास बातचीत की हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने हाईकोर्ट के एडवोकेट हिमांशु अरोड़ा से।
दिवस के अवसर पर पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट में महिला दिवस मनाया गया। हाईकोर्ट के एडवोकेट हिमांशु अरोड़ा ने महिलाओं के प्रति कविता समर्पित की। इसके साथ साथ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम को भी आगे बढ़ाने की अपील की। इस समय मेरे साथ है हिमांशु अरोड़ा, इनसे जानते हैं कि उन्होंने क्या कविता समर्पित की है और क्या उन्होंने देश के महिलाओं को संदेश दिया है।
ये कविता मैंने देश की महिलाओं के लिए समर्पित की है, जिसका शीर्षक है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। तो वो कुछ इस तरह से है कि लड़की होकर ऐसा कर रही है, इस सोच को बदलना होगा, बराबरी का सम्मान देकर समाज को आगे चलना होगा। भारत की पावन धरती पर नारी पर अत्याचार हुए, एक बार नहीं, सौ बार नहीं, यह पाप भी लाखों बार हुए। पर हर जन ने हर युग में देखा नारी का वो अवतार था, यह समाज है जो पिछड़ी हुई सोच का हुआ शिकार था। चल रहा है चलने दो, यह व्यवहार अब पुराना होगा, जो दिख रहा है आज वो फिर एक बदला हुआ जमाना होगा। आखिर एक पुत्र की मांग भी तो एक मां से होती है, और हर भ्रूण की हत्या से हर मां की रूह रोती है। हर कन्या हर बेटी को उसका अधिकार दिलाना होगा, जो दिख रहा है आज वो फिर एक बदला हुआ जमाना होगा। और नारी सब पर भारी, यह तो युगों से चलती बाणी है। हर क्षेत्र में आज की नारी लिख रही नई कहानी है। वो अंतरिक्ष में पहुंची हुई कल्पना हो या सुनीता हो, या खेल के जगत में सिंधु, गीता और बबीता हो, यह भी ऐसा कर सकती है, सोच हुई पुरानी है। यही ऐसा कर सकती है, यही सोच तो लानी है। जो कल भी सब पर भारी थी, जो आज भी सब पर भारी है, वो और कोई नहीं, केवल भारत की सबला नारी है। निवेदन करता हूं कि प्रधानमंत्री के संदेश को अपनाओ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। धन्यवाद।
ये थे मेरे साथ पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के एडवोकेट हिमांशु अरोड़ा। इन्होंने महिला दिवस पर महिलाओं के प्रति कविता समर्पित की है। इसके साथ साथ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान को आगे बढ़ाने की भी अपील की है। कैमरामैन संजय के साथ अनिल कुमार, टोटल न्यूज, चंडीगढ़।